hello ji, Asalam-o-Alikum and welcome back to my channel. क्या हाल चाल है आप सब लोगों का? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे। तो चलो जल्दी से व्लॉग को शुरू करते हैं इस सवाल के साथ। जल्दी से मुझे कमेंट्स में बता दो कि आपकी तरफ मौसम कैसा है, कहाँ कहाँ बादल आए हुए हैं और कहाँ कहाँ बरस रहे हैं। अपना नेम और अपने सिटी का नेम ना जल्दी से कमेंट्स में मुझे बता दो। तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ प्यारा प्यारा सा गार्डन। सो गार्डन में धनिया के फ्लावर आए थे और अब इनके ऊपर लगने लगा है सूखा धनिया। जल्दी इसको हार्वेस्ट करके दिखाऊंगी। और रात तो एक छोटी सी क्लिप मैंने चिड़िया की भी ली थी। वैसे चिड़िया, मैना सारी चीज़ें हमारे ना गार्डन में आ जाती हैं, लेकिन क्लिप्स नहीं बन पाती ना, पास जाओ तो उड़ जाती हैं। खैर फिर आज मैंने अपने गार्डन में एक और चीज़ भी देखी, वो है हिबिस्कस का फ्लावर। इस बार हमारे हिबिस्कस पे ना काफ़ी ज़्यादा फ्लावर आए हैं। साथ ही आपको रिमाइंडर दे देती हूँ कि खूब सारा पानी पिया करो, क्योंकि भाई अब गर्मियाँ आ चुकी हैं और जब बंदा पानी नहीं पीता तो डिहाइड्रेशन हो जाती है। कोई भी बोतल ले लो, ज़रूरी नहीं है कि कोई फैंसी सी लो, नॉर्मल सी जो गोरमे वाली या कोई और बोतल आती है ना, उसी को आप लोगों ने धो के फिर अपने पास रख लेना। और जहाँ पे आप बैठे हुए हो, सब्ज़ी काट रही होती हैं लेडीज़ लेडीज़, तो उनको भी इशू होता है कि दोबारा से बार बार उठकर पानी पीने नहीं जाती कि हाँ चलो काम पूरा कर लें फिर पानी पियेंगे। इस तरह नहीं किया करो, थोड़ा थोड़ा साथ साथ पीते रहा करो, इससे आप लोगों को पानी की कमी नहीं होगी और आप फिट फाट हशाश बशाश रहोगे। खैर जब मैं वॉक करती हूँ तो पूरा गार्डन को ऐसे छानती मानती रहती हूँ। यहाँ पे मैंने देखा कि कुछ फ्लावर के ना सीड बन चुके थे, पहले भी मैंने खूब सारे हार्वेस्ट किए हैं, तो अब भी ना एक दो फ्लावर पे ना सीड अच्छे तरीके से बन चुके थे, तो मैंने वहाँ से हार्वेस्ट कर लिए। देखो इतना सिंपल होता है, बस आपने सीड तोड़ के ना रख लेने होते हैं। जब पैक करूँगी तो वो भी आप लोगों से शेयर ज़रूर करूँगी। खैर आज नाश्ते में मैंने खाए थे छोले, मज़ा आ गया था। इतने टाइम के बाद मैं खा रही थी। रमज़ान में तो बिल्कुल हम लोगों ने छोले खाए ही नहीं थे, बिल्कुल भी नहीं, और इतना गैप आ गया था ना। और ये रहा हमारा रजब। आज हमने रजब को नहला दिया था। पहले तो इतनी ठंड थी तो हमने नहलाया ही नहीं था इसे, और हमें डर लगता था ना बेचारा बीमार ना हो जाए। खैर नहाने के बाद हम तो इसे देख के खुश थे ही, हमारा रजब भी बहुत ज़्यादा खुश हो गया था। और ये देखो जी ये क्या है, वैसे मैं नावल नहीं पढ़ती। अब आप लोगों में से बताओ कि कौन कौन नावल का शौकीन है। खैर मेरी फ्रेंड्स ना यूनिवर्सिटी टाइम में ना बहुत ज़्यादा शौकीन होती थी। खैर ये मेरी कज़न के पास था, मैंने बोला कि मुझे दे दो, मैंने भी पढ़ना है। फिर उसने कहा मेरे एग्ज़ाम है, इतने दिनों में ना पढ़ लेना। फिर मैंने क्या, मैं तो बैठ गई थी इसी काम पर, और इसी काम पे चक्कर में देखो पूरा टाइम ना मतलब मैं नावल ही पढ़ रही थी। और इसी तरह से आ जाता है एक और खूबसूरत सा दिन। वैसे तो हर जगह ही बारिश की पेशगोइयाँ चल रही थी, और जब बादल आ जाएँ तो फिर तो बंदे को लगता है कि भाई बारिश आएगी ही आएगी। आप लोगों में से ना गरज गरज चमक से ना किस किस को डर लगता है। खैर इतना तो मुझे नहीं लगता, मैं तो भी इंजॉय करती हूँ। और यहाँ पे देखो इतना एक साइड से नीला आसमान था और दूसरी साइड से इतने प्यारे प्यारे बादल।
और ये ना मतलब मुझे लगता है एक फ़िल्टर सा लग जाता है पूरी हर जगह पे, पौधे, ज़मीन, घर, सब कुछ बहुत खूबसूरत लगता है। और इसी फ़िल्टर में ना ये फ्लावर भी बड़ा प्यारा लग रहा है। अभी Natural फ़िल्टर की बात कर रही हूँ जो बादलों से लग गया था, मेरे वाले फ़िल्टर की नहीं। तो मैंने एक छोटा सा अपना फ्लावर तोड़ लिया था। शुरू में मैं फ्लावर नहीं तोड़ती क्योंकि मुझे खूब सारे सीड चाहिए होते हैं फ्लावर से। और जी यहाँ पे फिर होगी थी स्टार्ट बारिश। बारिश ना शायद आपको नज़र ना आ रही हो, लेकिन ना बारिश प्यारी प्यारी सी थी। हाँ बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश नहीं थी, इतनी बारिश ना अच्छी लगती है। और ये हमारे कबूतर के बच्चे, खैर अब ये बच्चे तो नहीं इतने बड़े हो गए हैं। और फिर मैं अपने गार्डन से लेकर आई थी टमाटर और लहसुन। गार्डन में ना जो चीज़ें उगती है ना उनको हार्वेस्ट करो और उनको यूज़ करो, इतना मज़ा आता है, इतनी खुशी होती है। और ये ना हमारे चेरी टमाटर हैं, ये ऐसा नहीं है कि छोटे टमाटर हैं, ठीक है ना। खैर आज मैं बनाने वाली थी चिकन, और मैं वैसे चिकन नहीं बनाती हूँ क्योंकि मुझे लगता है मुझसे गंदा बन जाएगा, लेकिन आज मुझे खाला ने कहा कि चलो तुम बना ही लो, इन अच्छा सा बन जाएगा। तो जिन लोगों को मतलब कि ऐसी कोई ख़ास रेसिपी नहीं मिलती, बहुत ईजी सी चाहिए ना, तो ये वाली रेसिपी मैं बता देती हूँ, क्योंकि भाई ये अच्छा बनकर आ गया था, शुक्र है कि अच्छा बना था। खैर ऑयल ऑयल लिया था मैंने, उसके अंदर मैंने प्याज डाले थे, बहुत ज़्यादा नहीं डाले थे, थोड़े से डाले थे, और फिर उनको थोड़ा सा ना ब्राउन ब्राउन कर लिया था। फिर आपने इसके अंदर चिकन डाल लेना है। ऐसे चिकन को जब आप भूनोगे ना, इतना ज़्यादा नहीं भूनना कि वो सूखा सूखा सा हो जाए, ऊपर से थोड़ा सा भुन जाए ना, तो फिर आपने इसके अंदर बाकी चीज़ें ऐड कर देनी है। इससे अंदर से वो सॉफ्ट एंड जूसी रहता है। फिर इसके अंदर मैंने डाला था लहसुन अदरक का पेस्ट, उसके अंदर मैंने ना पेस्ट बना दिया था मिर्चियों का भी। बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं हो जाता है, लेकिन हल्का हल्का सा तीखापन आता है तो बहुत टेस्टी लगता है। और अब इसके अंदर टमाटर ऐड कर देंगे। अच्छा, इसका क्या होता है सीन के पहले आप लोगों ने ऑयल के अंदर चिकन को पकाना होता है, फिर टमाटर के साथ में पकाना होता है। आगे चल के इसके अंदर दही डलेगी तो फिर इस प्रोसेस में ना चिकन कुक हो जाता है। खैर इसके अंदर जो मसाले डाले हैं, मैंने नमक डाला है, हल्दी डाली है और मिर्ची डाली है। ना सारी चीज़ें ही तकरीबन आपके ही हिसाब से होती है, क्योंकि नमक और मिर्ची सबको ही ना अपनी ही पसंद से खाता है। अब हमारे टमाटर जो थे वो सॉफ्ट हो चुके थे, तो चूल्हा बंद करके ना मैंने इसके अंदर दही डाल दी थी ताकि दही फट ना जाए। अब इसके साथ भी ना हम लोग चिकन को अच्छे तरीके से कुक कर लेंगे। अच्छा, एक और बात आती है इस बीच में, या तो आपका चिकन अच्छे तरीके से पक चुका होगा, अगर नहीं पका तो फिर आपने इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको अच्छे से कुक कर लेना। अभी पहले दही को पका लेना, ठीक है ना। अब इसके अंदर मैंने मसाला डाला था, इसके अंदर सूखा धनिया था, काली मिर्च काली मिर्ची थी और ज़ीरा था। मैंने तकरीबन बराबर क्वान्टिटी में ले ली थी सारी चीज़ें, और फिर इनको ना मतलब उसका ना वो पाउडर सा बना के ना इसको ऐड कर दिया था। अब इसके बाद मैंने इसके अंदर वैसे पानी डाला था क्योंकि भाई हमें तो मतलब थोड़ा सा ना शोरबा चाहिए था, आपको नहीं चाहिए तो यहाँ पर तकरीबन बन जाती है। और अगर थोड़ा सा कुक करना है ना चिकन को तो थोड़ा सा पानी डाल लेना और फिर आपकी कढ़ाई टाइप चिकन जो है वो तैयार हो जाएगा। यहाँ पे मुझे जल्दी ही, फिर मैंने जल्दी से रोटियाँ बनाई। रात को खैर फिर से बारिश हो रही थी तो वो इतना मज़ा आ रहा था, फिर मैंने पापड़ फ्राई कर लिए थे। वैसे मैंने मंगाए थे बच्चों के लिए कि घर पर ना बच्चे आते हैं तो फिर उन्हें पापड़ फ्राई करके दे दो। ये नेक्स्ट मॉर्निंग इतनी जल्दी जल्दी मैं हिबिस्कस के फ्लावर यहाँ पे लेके आई थी, क्योंकि हिबिस्कस जो होता है वो हेयर के लिए अच्छा होता है, तो यहाँ पे कलेक्ट करी हूँ, एक दिन मैं भी लगाऊंगी। और आज तो मेरे ना गुलदुपहरी के इतने सारे फ्लावर आ चुके थे। और ये तो फिर मैंने अपनी लाइफ इतनी तेज़ तेज़ चल रही थी, मैं अम्मी के घर आ गई थी और मैंने वापस ना हादिया को दे दिया था उसका ना, वाला मैंने देखा देखो भी देखो, मैंने ना एक दिन पहले ही पढ़ लिया था इसको। वैसे तो मैंने एक दिन पहले घर पे कंप्लीट कर लिया था, इसके मैंने इसकी डिमांड से एक दिन पहले दे दिया था। फिर मैं गई थी अपनी कज़न की छोटी छोटी सी बेबी गर्ल से मिलने के लिए और वहाँ पे फिर मुझे हादिया ने खिलाए थे लोकाट और उसके साथ में मज़ेदार से खीरे। खैर भी गर्मियाँ हो तो फिर ना ठंडी ठंडी चीज़ें मज़े की लगती हैं। यहाँ पे फिर मैं आ गई थी चाचू के कबूतर देखने, चाचू के साथ में। वैसे तो कबूतरों की वैरायटी का मुझे पता नहीं चलता है, लेकिन चाचू बता रहे थे तो मैंने कहा सुनती जाती हूँ, क्या पता कहीं पे काम आ जाए कि कौन सी जो होती है कबूतर को नाम कौन सा होता है। कबूतर का नाम बादल भी होता है, मुझे पता नहीं किसका होता है, लेकिन होता है, मैं आपको बता रही हूँ ना। फिर मैंने यहाँ पे देखे ना कबूतरों के अंडे, कबूतरों के बच्चे और ये घूमते फिरते हुए कबूतर। वैसे मुझे तो वाइट कलर वाला कबूतर सबसे ज़्यादा प्यारा लगता है, इतना प्यारा हसीन सफ़ेद सफ़ेद मज़े का लगता है। और ये है जी कबूतरों के घर। यहाँ पे हम लोगों ने कुछ मतलब कुछ चीज़ें रखी हुई है और साथ ही यहाँ पे भूसा वगैरह जो होता है जिसको पलारी पराली कहते हैं वो चीज़ डाल देते हैं। तो वो क्या होता है जो हमारी कबूतरियाँ होती हैं वो खुद ही वहाँ से तिनके वगैरह लेके ना अपने घोंसलों के अपने मतलब डब्बू के अंदर ही अपने घोंसले वगैरह बना लेती हैं। फिर वहाँ पे वो अंडे देती हैं और वही सारा कुछ जो आके देखो ना मतलब छोटे छोटे से चूज़े, बड़े वाले थोड़े से चूज़े, चूज़े नहीं मतलब कबूतर के बच्चे समझ जाया करो। तो मतलब छोटे वाले बड़े वाले बहुत सारे वाले होते हैं। एक मैं आपको ये भी दिखाती हूँ, ये वाला भी था। फिर मैंने कहा इसको टच करते देखो कितना कितना चेंज होता है, मतलब हर चीज़ इतनी प्यारी प्यारी, मुझे कुदरती चीज़ों से इतना अटैचमेंट है, मुझे बड़ा मज़ा आता है। मुझे नहीं पता किसी और को भी मज़ा आता है या नहीं। यहाँ पे जैन ने मेरे लिए बनाया था बनाना शेक और ये रेड क्यों है, ये जैन के खुराफाती दिमाग की वजह से है, क्योंकि जैन ने इसके अंदर भी रूह अफ़ज़ा डाल दी थी। इसको रूह अफ़ज़ा इतनी पसंद है, अभी मैं इसका क्या करूँ। खैर फिर तो मुझसे पिया ही नहीं गया। फिर ना हम लोगों ने अपनी पसंद की चीज़ें मंगा ली थी। यहाँ बच्चों ने पराठा मंगाना था और इन्होंने ना शवारमा मंगा लिया था चीज़ वाला, फिर उनको मज़ा ही नहीं आया। खैर अम्मी और मुझे मज़ा आया था क्योंकि हमें विंग्स और नगेट्स चाहिए थे और वो खा के तो हमें मज़ा आया और फिर हम लोग बड़े खुश हो गए थे। वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताना। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। ओके जी, ओके, बाय बाय।